नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके चैनल GK 24 Knowledge पर। कैसे हो दोस्तों? सभी अच्छे होंगे, तैयारी सही चल रही होगी दोस्तों आपकी। हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को कवर किया है दोस्तों अभी तक। ये हमारी भाग नंबर पाँच वीडियो है। और दोस्तों इससे पहले जिसने भी वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ ज़रूर देखिए। और इसके साथ साथ दोस्तों मैं अब आपके लिए हरियाणा करंट अफेयर के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन है उनकी सीरीज़ भी शुरू कर दी है। हरियाणा जो करंट अफेयर की डोज है वो शुरू कर दी है और उनको भी ज़रूर देखें। उनसे दोस्तों बाहर एक भी क्वेश्चन हरियाणा करंट अफेयर के अंदर नहीं आएगा हरियाणा एग्जाम के अंदर। और दोस्तों इसके साथ साथ हम ये जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 1500 प्लस क्वेश्चनों को कवर करेंगे इस इन वीडियो के अंदर, और आपकी करंट अफेयर जो है वहाँ से कवर हो जाएगी दोस्तों। और आपको बस बुक से ही जो बेसिक क्वेश्चन है वो पढ़ना है, आपका बढ़िया जो है अच्छा शानदार स्कोर रहेगा एग्जाम के अंदर, ये मेरी गारंटी है। तो दोस्तों शुरू करते हैं फिर आज की वीडियो। निम्नलिखित में से कौन सा शासक शिलादित्य के नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है हर्षवर्धन। ये भी अलग क्वेश्चन है, किसी बुक में नहीं मिलेगा आपको। कौन सा शासक शिलादित्य के नाम से जाना जाता है? हर्षवर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्रतिहारों के किस जागीरदार ने प्रथुदका में विष्णु मंदिर का निर्माण करवाया था? तो दोस्तों ये जो है इसका राइट आंसर है गोगा। निम्नलिखित में से प्रतिहारों के किस जागीरदार ने प्रथुदका में विष्णु मंदिर का निर्माण करवाया था? तो ये गोगा ने करवाया था दोस्तों। ये भी बिल्कुल अलग क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप। और दोस्तों अभी तक जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज जरूर करें और शेयर जरूर करें, जो भी आपका व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप है, फेसबुक पर। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो दोस्तों मैं इसमें कवर करवा रहा हूं आपके लिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। उस क्षेत्र में जिसे आज हरियाणा कहा जाता है, तोमर शासक का अंत किस राजवंश के साथ समाप्त हुआ था? तो दोस्तों ये क्वेश्चन एकदम अलग आप देख सकते हैं, इसका राइट आंसर होगा चहमान। उस क्षेत्र में जिसे आज हरियाणा कहा जाता है, तोमर शासन शासन का अंत किस राजवंश के साथ समाप्त हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा चहमान। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में 2016-17 के अर्थव्यवस्था सर्वेक्षण के अनुसार हरियाणा केंद्रीय पुल के लिए सबसे बड़ा अनाज वितरण बना दूसरा। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों नंबर एक ऑप्शन दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में पहली बार आयोजित अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का उद्घाटन किसने किया था? तो दोस्तों ये किया था प्रणब मुखर्जी। ठीक है, आप देख सकते हैं कि जो पहली बार आयोजित अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का उद्घाटन किसने किया था? प्रणब मुखर्जी ने।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के किस राज्य में पहली बार डिजी धन मेला आयोजित किया गया था? तो दोस्तों ये किया गया था गुरुग्राम के अंदर। हरियाणा के किस राज्य में पहली बार डिजी धन मेला आयोजित किया गया था? गुरुग्राम में। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में एक नया जिला बनने के बाद हरियाणा में अब कितने ज़िले हो गए हैं? तो आपको सभी को पता होगा कि अब हरियाणा के अंदर जो है चरखी दादरी नया जिला बना था और अब वर्तमान में 22 ज़िले हैं। Next question, the other side of silence voices from the partition of India के लेखक या लेखिका कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा नंबर दो ऑप्शन उर्वशी बुटालिया। ये भी दोस्तों बुक है, देख लेना आप, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस, एनीथिंग फॉर you ma'am के लेखक या लेखिका कौन है? तो दोस्तों जो एनीथिंग फॉर you ma'am है उसकी लेखक है तुषार रहेजा। ये भी दोस्तों काफ़ी अलग बुक है, देख लेना, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध नाटक कोर्ट मार्शल के लेखक है। दोस्तों ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हो चुका है एग्जाम के अंदर, तो इसका राइट आंसर होगा नंबर एक स्वदेश दीपक। कोर्ट मार्शल के लेखक कौन है? स्वदेश दीपक। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा की पूर्वी सीमा पर कौन सी नदी बहती है? तो दोस्तों ये हरियाणा की पूर्वी सीमा पर यमुना नदी बहती है। Next question, India state of forest report FSI 2013 के अनुसार हरियाणा राज्य का वृक्षों से घिरा हुआ कुल क्षेत्रफल कितना है? तो दोस्तों ये है एक हज़ार दो सौ बयासी वर्ग किलोमीटर, जो 2013 की रिपोर्ट के अनुसार एक हज़ार दो सौ बयासी वर्ग किलोमीटर जो है वृक्षों से घिरा हुआ क्षेत्रफल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? इसका दोस्तों आपको पता होगा सभी ने, ये गुरुग्राम जिले में है। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? गुरुग्राम जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा भारत एक राज्य इस दिन बना था। ये बना था दोस्तों एक नवंबर 1966 को। ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है और दोस्तों ये क्वेश्चन जो है आपको हर एग्जाम में रिपीट हो ही जाता है। HSC जो है इस क्वेश्चन को हर एग्जाम में तीन चार एग्जाम के बाद इसको रिपीट कर देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंजाब और हरियाणा के मध्यम सीमा किस आयोग द्वारा निर्धारित की गई थी? तो दोस्तों ये की गई थी नंबर तीन ऑप्शन जेसी शाह आयोग द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो दोस्तों ये पहले सेट में आया हुआ है, कप्तान सिंह सोलंकी थे, अब, अब वर्तमान में बदल चुके हैं। आपने जो है कमेंट में उसका नाम बताना है और कौन से नंबर के हैं ये आपने जो है कमेंट में इसका जवाब बताना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, और दोस्तों जो करंट अफेयर की जो सीरीज चल रही है वो ज़रूर देख लें, वे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को उसमें कवर किया है। और जिसने भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल के आइकन को दबा लें ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूं आपको तुरंत उसके बारे में जानकारी मिल जाए। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य हरियाणा में नहीं है? तो छिल चिला भी है, खोल ही रेतान भी है, नहार भी है। जो नागजीरा है वो वन्यजीव अभ्यारण्य हरियाणा में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनसीआर 2021 के के हरियाणा उपक्षेत्र की उपक्षेत्रीय योजना के अनुसार हरियाणा में अरावली पर्वतमाला को के रूप में नामित किया गया है। तो ये किया गया है दोस्तों प्राकृतिक संरक्षित क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्टूबर 2016 में हरियाणा सरकार ने प्रभावी ठोस कूड़ा प्रबंधन के लिए राज्य के सभी शहरों और कस्बों को समूह में विभाजित करने का निर्णय लिया था। तो दोस्तों ये लिया था 15 समूह में विभाजित करने का। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेशनल कैक्टस और सकुलेंट बॉटनिकल गार्डन और रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? तो दोस्तों ये जो नेशनल कैक्टस गार्डन है वो पंचकुला में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुरुक्षेत्र के थानेसर में स्थित बिड़ला मंदिर का निर्माण मुख्यतः किस पत्थर से किया गया है? तो दोस्तों ये किया गया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सफ़ेद संगमरमर से किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेहोवा में चैत्र चौदस मेला कब आयोजित किया जाता है? तो दोस्तों ये चैत्र चौदस मेला पेहोवा के अंदर मार्च अप्रैल में आयोजित किया जाता है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्थानेश्वर महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों जो स्थानेश्वर महादेव मंदिर थानेसर में है। अब दोस्तों बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। खानवा की लड़ाई के समय वली ए मेवात कौन था? तो दोस्तों ये इसका राइट आंसर होगा हसन खान। ये भी बिल्कुल अलग क्वेश्चन है। खानवा की लड़ाई के समय वली ए मेवात कौन था? हसन खान। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेमू और अकबर की मुख्य सेनाएं पानीपत के युद्ध के क्षेत्र में कब लड़ी थी? तो दोस्तों ये पानीपत के युद्ध के क्षेत्र में अकबर और हेमू के बीच जो पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था वो 5 नवंबर 1556 में हुआ था। और दोस्तों इससे पहले भी ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है और मैंने आपसे बताया था कि आप जो है ये पूरी डेट याद करें। पंद्रह सौ जो छप्पन है वो ऐसे याद मत रखना, पूरी डेट जो 5 नवंबर 1556 है वो याद रखना। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
वीरभान साध निम्नलिखित में से किस संप्रदाय के शिक्षक थे? तो दोस्तों जो वीरभान साध थे वो सतनामी संप्रदाय के शिक्षक थे। ये भी बिल्कुल अलग क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नारनौल में सतनामी विद्रोह किसके शासन का काल में हुआ था? तो दोस्तों इसका तो आपने पता होगा, ये नंबर चार ऑप्शन ठीक है इसका, औरंगजेब के काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा सरकार ने 3000 सरकारी कार्यालयों में निःशुल्क पॉइंट ऑफ सेल मशीन को स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो दोस्तों ये किए हैं भारतीय स्टेट बैंक के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नाम परिवर्तन से पहले गुरुग्राम को किस नाम से जाना जाता था? तो नाम परिवर्तन से पहले दोस्तों ये गुड़गांव के नाम से जाना जाता था, जिसका नाम बदलकर अब गुरुग्राम कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में कौन से जिले में बागवानी विश्वविद्यालय की स्थापना की जा रही है? तो ये करनाल के अंदर की जा रही है दोस्तों, बागवानी विश्वविद्यालय की स्थापना करनाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा महिला पुलिस स्वयं सेवी पहल को अपनाने वाला देश में कौन सा राज्य बन गया है? ये बना है नंबर तीन ऑप्शन पहला। ये भी दोस्तों काफ़ी बार क्वेश्चन रिपीट हो चुका है एग्जाम के अंदर। हरियाणा में महिला पुलिस स्वयंसेवी पहल को अपनाने वाला देश में कौन सा राज्य बन गया है? पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाटक कहानी फिर वही रात के लेखक लेखिका निम्नलिखित में से कौन है? तो ये हैं सुखचैन सिंह भंडारी। फिर वही रात के लेखक लेखिका निम्नलिखित में से कौन है? नंबर तीन option Sukhchain Singh Bhandari. Next question, कहानी पवित्र झूठ के लेखक लेखिका निम्नलिखित में से कौन है? तो दोस्तों ये जो पवित्र झूठ की लेखिका है शकुंतला ब्रजमोहन। कौन है दोस्तों पवित्र झूठ की लेखिका? शकुंतला ब्रजमोहन। नेक्स्ट क्वेश्चन, कहानी मुट्ठी में बंद आसमान के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? तो दोस्तों ये देख सकते हैं, ये आपको किसी बुक में भी ये बुक नहीं मिलेगी। मुट्ठी में बंद आसमान के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों नंबर चार अनंत शर्मा अनंत। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा में महिला साक्षरता दर क्या है? तो दोस्तों महिला साक्षरता दर जो इसमें ऑप्शन में दी हुई है वो नंबर तीन है, छियासठ पॉइंट आठ परसेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में प्राथमिक विद्यालय 2011-12 की कुल संख्या कितनी है? तो जो प्राथमिक विद्यालय हरियाणा के अंदर वो तेरह हज़ार एक सौ ग्यारह है। और दोस्तों जो ये दी हुई है 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा महिला साक्षरता दर कितनी है? तो ये पैंसठ पॉइंट जो है कुछ है, तो इसके आसपास जो भी आपको मिले वो आपने ऑप्शन में ठीक करना है।
HSC के अंदर आई बार दोस्तों अलग अलग देते हैं उसके आसपास की डेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा सरकार के अनुसार 2011 में मौजूदा कीमतों पर सकल राज्य घरेलू उत्पाद कितने रुपए था? तो दोस्तों ये था दो लाख सत्तावन हज़ार सात सौ बानवे पॉइंट बासठ। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। वर्तमान में हरियाणा मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर किस सीट से चुनाव जीते थे या सीट से चुनाव चुने गए थे? दोस्तों ये चुने गए थे करनाल सीट से। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हरियाणा के वर्तमान मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर किस सीट से चुने गए थे? करनाल सीट से। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2014 के हरियाणा विधानसभा चुनाव में बसपा ने कितनी सीट जीती थी? तो दोस्तों ये एक सीट जीती थी। कितनी सीट जीती दोस्तों बसपा ने? एक सीट। और आपने इसके बारे में कमेंट में ज़रूर बताना है कि किसने जीती थी और किस जगह से जीती थी। ठीक है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए, एग्जाम नज़दीक आ रहा है, ये जानकारी आपको होनी चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 31 मार्च 2011 के अनुसार हरियाणा के पानीपत और किन जिलों में दो नगर पालिकाएं थी? तो ये पानीपत और समालखा जिलों में दो नगर पालिकाएं अलग अलग थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 11 फरवरी 2014 तक हरियाणा के कुल मतदाताओं की संख्या थी। तो देखो दोस्तों कैसा क्वेश्चन है ये, आज तक किसी भी बुक में आपने नहीं पढ़ा होगा, नहीं इसके बारे में सोचा होगा। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों, तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा नंबर दो, एक करोड़ पचपन लाख चौरानवे हजार चार सौ सत्ताईस, जो 11 फरवरी 2014 तक हरियाणा के अंदर कुल मतदाताओं की संख्या थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरित हरियाणा विशाल पार्टी विशाल हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरित हरियाणा विशाल हरियाणा जुलाई 2017 में हरियाणा सरकार द्वारा शुरू किया गया एक अभियान था। तो दोस्तों ये था 2017 के अंदर जुलाई में शुरू किया गया था वृक्षारोपण अभियान, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक दोस्तों मैंने आपसे जो दो क्वेश्चन पूछे हैं उनका जवाब आपने कमेंट में ज़रूर देना है। मैं दोस्तों ये क्वेश्चन आपसे इसलिए पूछता हूँ ताकि आप उसको सर्च करें या किसी बुक में ढूंढे तो आपको उसके बारे में और जानकारी प्राप्त हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, HEMS का अर्थ है हरियाणा मैनेजमेंट सोसाइटी। तो दोस्तों जो ई का मतलब है दोस्तों इसमें environment, Haryana environment management society. Next question, निम्न निम्नलिखित जो ये जगह दी हुई है नदी हरियाणा में बहने वाली मुख्य नदी नहीं है। तो दोस्तों जो हरियाणा के अंदर नहीं बहती है नदी वो चिनाब है, यमुना भी बहती है, घग्गर भी, साही भी। तो इसका राइट आंसर होगा नंबर एक चिनाब।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जींद में वराह तीर्थ किसको समर्पित है? तो दोस्तों जो जींद में वराह तीर्थ है, जहाँ पर वराह जयंती माघ शुक्ल द्वादशी को मनाई जाती है, वो भगवान विष्णु को समर्पित है और जो वराह थे वो भगवान विष्णु के ही अवतार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोहारू किला हरियाणा के कौन से जिले में स्थित है? तो दोस्तों जो लोहारू किला है वो हरियाणा के भिवानी जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के जींद जिले का सफीदों शहर किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये हरियाणा का जो जींद जिले का सफीदों शहर है वो परीक्षित के पुत्र जन्मेजय का सर्प यज्ञ से संबंधित है। दोस्तों यहीं पर जो है परीक्षित के जो पुत्र जन्मेजय हैं उन्होंने सर्प यज्ञ किया था और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरियाणा के जींद जिले का सफीदों शहर किससे संबंधित है? परीक्षित के पुत्र जन्मेजय का सर्प यज्ञ से। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट प्रश्न है दोस्तों ये, स्थानीय परंपरा के अनुसार जींद में इकाहमसा तीर्थ भगवान से संबंधित है जो स्वयं को यहाँ प्रच्छादित रखते थे। तो दोस्तों ये संबंधित है कृष्ण भगवान से। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जींद में इक्का हमसा तीर्थ किस भगवान से संबंधित है? कृष्ण से। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना और जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लेना। दोस्तों मिलते हैं ऐसी जानकारी के साथ अपनी नेक्स्ट वीडियो में।